बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। आज बहुत बड़ी बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ है। अगर रेड जोन की बात की जाए तो पार्लियामेंट हाउस में जैसे आपको पता है कि सेनेट के इंतखाबात थे, फिर उसके बिल्कुल साथ बराबर में बिल्कुल आ, सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग है, उसके सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वुकला का एहतजाज और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा, साथ में हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे, इमरान खान की तस्वीरें, और उसके थोड़ा सा आगे Islamabad High Court की बिल्डिंग जहां पर Cipher Case की समाअत, और उसके बाद फिर अडियाला जेल, वहां पर भी आज एक समाअत हुई, इमरान खान ने कुछ बातचीत की। ये सारी चीज़ें एक एक करके आपके सामने रखता हूँ कि हो क्या रहा है। लेकिन जो सबसे अहम चीज़ है वो ये कि कल एक तरफ Supreme Court Of Pakistan में एक बहुत बड़े केस की समाअत होने जा रही है, यानी छः जजेस की जानिब से लिखा गया ख़त और उसके नतीजे में बनने वाला लार्जर बेंच जो है वो कल समाअत करने जा रहा है। लेकिन उससे पहले हुआ क्या है कि एक नया ट्विस्ट आया Islamabad High Court की बिल्डिंग में। आज उस वक्त थोड़ी हलचल हुई, आ, सोशल मीडिया पर और टीवी चैनल्स पर आपने ख़बरें देख ली होंगी, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा लेकिन थोड़े डॉट्स कनेक्ट करते हैं कि एक मशकूक ख़त का मामला सामने आया, एक नहीं बल्कि आठ मशकूक ख़त जो कि high Court के तमाम जजेस को लिखे गए। इस हवाले से टेलीविज़न पर, सोशल मीडिया पर आप ब्रेकिंग न्यूज़ देख चुके हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन ये बड़ी हैरान कुन बात है कि इस तरह की एक्टिविटी का हो जाना। पुलिस एहलकारों की भी दौड़ें लग गईं, बताया गया कि अमला जो है वो वहाँ पर पहुँच गया, जो तफ्तीश करने वाले अहलकार हैं वो भी ख़त उन्होंने अपने कब्ज़े में ले लिए। लेकिन ये ख़त लिखे किसकी तरफ से गए और इसमें था क्या, जो वहाँ पे रिपोर्ट करने वाले रिपोर्टर्स हैं वो बता रहे हैं कि कोई पाउडर इन ख़तूत में डालकर भेजा गया और जिसने भी उस ख़त को पहले खोला या उस पाउडर को देखने की या सूंघने की कोशिश की, उसकी आंखें जो है वो उनमें सोजिश आई या वो मुतासिर ज़रूर हुए कहीं ना कहीं। और फिर साथ में बताया गया कि कोई डराने धमकाने वाला कोई निशान भी था, वो क्या निशान था सामने नहीं आ सका, लेकिन कुछ लोग बताते हैं कि कोई खोपड़ी के कोई निशानात या इस तरह के कोई स्कल्स जो हैं वो डाल के बताए गए, उनका जो अलामती निशान होता है वो बताया गया और एक तरह से धमकाने की या थ्रेट करने की कोशिश है। और बल्कि चीफ जस्टिस ने Islamabad High Court के जो हैं उन्होंने आज Cipher Case की समाअत करना थी जो कि थोड़ी ताख़ीर से हुई, और जब वो समाअत के लिए आए तो फिर उन्होंने आके बताया कि समाअत में ताख़ीर इसलिए हुई कि हमें कुछ खतूत मिले हैं, और फिर उन्होंने बताया कि ये पूरी High Court को एक तरह से थ्रेट किया गया। ये कोई मामूली बात नहीं है इस पूरे सर्कमस्टांसेस में कि पूरी High Court के आठ जजेस को ख़त लिख दिया जाना, और फिर ख़त लिखने वाले ने अपना नाम और पता भी बताया। किसी खातून की जानिब से मुबैना तौर पर यह ख़त लिखा गया जो अभी तक की तहकीकात सामने आई हैं, जिसमें रेशमा खातून है कोई जिन्होंने ये ख़त लिखा और साथ में वाइफ ऑफ वकार हुसैन भी लिखा गया, यानी पता वगैरह भी उन्होंने एक तरह से हिंट भी बता दिया। तो ये मामला इतना आसान नहीं है जितना लग रहा है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और इसकी टाइमिंग इस सारे मामले की और High Court के जजेस को इतनी आसानी से ख़त लिख दिया जाना ये बहुत बड़ी चीज़ है। इसकी बहरहाल तहकीकात होंगी, तफ्तीश होगी तो पता चलेगा।
लेकिन इसके ऊपर डिबेट ज़रूर आने वाले चंद दिनों में होती रहेगी। खैर, आगे बढ़ते हैं। Cipher Case की तफसील मैं कुछ ही देर में आपसे डिस्कस करता हूँ कि Cipher Case में आज क्या हुआ। उधर अडियाला जेल में भी एक समाअत थी Al-Qadir ट्रस्ट केस की, और फिर बुशरा बीबी की कुछ सहाफ़ियों से कोई आर्गूमेंट्स हुए जिसके बीच बचाव कराना पड़ा फिर इमरान खान साहब को। उसकी डिटेल भी कुछ देर में शेयर करते हैं। लेकिन अब से कुछ देर पहले Supreme Court Of Pakistan के सामने पीटीआई के वकला ने एक प्रोटेस्ट किया और उस प्रोटेस्ट को लीड किया शेर अफजल मरवत ने, साथ में उनके और भी फैसल जावेद और कुछ रहनुमा थे, कुछ वकला के लोग थे। तो रिलीज़ इमरान खान का बुनियादी तौर पर मुतालबा है, इसी के नारे दोहराते रहे और फिर पुरअमन तरीके से एहतजाज करने के बाद ये लोग मुंतशिर हो गए। इसी सारे मामले में एक और ख़बर सामने आई है जिसकी डेवलपमेंट जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो इस टाइम या तो हो रही है या कुछ देर में हो जाएगी और उसकी डिटेल कल आपको पता चलेगी तफसीलात। वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ग्रैंड अलायंस की तरफ पहले से बढ़ रही थी। आज उस सिलसिले में आ, सारी जमातों का एक ऐसा इजलास होने जा रहा है जिसमें इन चीज़ों के हवाले से मुस्बत पेशरफ्त का इम्कान है, यानी आगे बढ़ने के हवाले से कि ईद के बाद ये पांच जमातें मिलके कैसे तहरीक शुरू कर सकती हैं। तो असद कैसर ने आज बताया कि हम एक सरप्राइज़ जो है वो तैयार कर रहे हैं, बल्कि हो चुका, और उन्होंने ये रिवील भी कर दिया कि पांच जमातें हैं जो ग्रैंड अलायंस में शामिल होने जा रही हैं। नाम मैं बता देता हूँ, सबसे पहले बड़ी स्टेक होल्डर पीटीआई, फिर मुत्तहिदा मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जो पीटीआई की अहम इत्तेहादी जमात है, फिर बीएनपी, जमात इस्लामी और पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी। इन पांच जमातों को मिला के ग्रैंड अलायंस की तरफ पीटीआई बढ़ने जा रही है। और आज इस सिलसिले में एक ऐसी मीटिंग होने जा रही है जिसके बाद ब्रेक थ्रू एक्सपेक्टेड है या सबका एग्रीमेंट जो है वो इसके ऊपर हो सकता है। तो असद कैसर ने इसके हवाले से जो तफसीलात बताई हैं उन उनके हवाले से जो पेशरफ्त होगी वो मैं नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगा। अब आ जाए ज़रा Cipher Case की समाअत के हवाले से। आज Islamabad High Court में इमरान खान के Cipher Case की समाअत थी। बहुत सारे लोग इंतज़ार में भी हैं, पुरउम्मीद भी हैं कि Cipher Case में भी उनकी रिहाई हो जाए या ये सज़ा जो है उनकी मुअत्तल हो जाए। इसमें ना तो सज़ा मुअत्तल होनी चाहिए और ना ही रिमांड बैक होना चाहिए, बल्कि ये पूरे का पूरा केस ही उड़ना चाहिए कि इतना वीक केस है या तीन बार ट्रायल इसका कलअदम हुआ फिर भी कुछ ना निकल सके तो फिर इस केस में और चांस नहीं होना चाहिए। तो अब देखते हैं कब होगा। लेकिन आज की जो समाअत हुई वो मैं बता देता हूँ कि वो आज़म खान के, जो इमरान खान के ख़िलाफ़ मरकज़ी वादा माफ़ गवाह प्रोसिक्यूशन के समझे जाते हैं, उनके बयानात के हवाले से आज पूरी बहस हुई कि एक सौ चौंसठ का बयान जो मजिस्ट्रेट के सामने दिया या एक सौ इकसठ का बयान जो जज साहब के सामने दिया, उनमें क्या तजाद है। वो एक अलग डिबेट है, कानूनी मामला है, उसमें आपको नहीं उलझाता। लेकिन जो जजेस की जानिब से मेन पॉइंट एक उठाया गया वो ये कि आज़म खान जब अचानक गायब हुए, जिस दौरान उन्होंने एक सौ इकसठ का या एक सौ चौंसठ का बयान दिया, वो गायब कहाँ पे हुए थे? मतलब एक शख्स अचानक मंजर आम से गायब होता है, फिर अचानक से वो एफ आई ए के दफ्तर के बाहर से निकलते हुए उनकी तस्वीर आती है। तो जजेस ने भी पूछा कि कि कोई शख्स अचानक से गायब हो जाए और फिर जब उनसे पूछा जाए तो वो कहे कि मैं अपनी मर्ज़ी से कहीं पे गया था, जबकि उनके बीवी बच्चों को, उनके घर वालों को भी ना पता हो, और फिर उनके घर वाले एफ I Rs भी दर्ज कराते रहे और इसी अदालत में उनकी समाअत भी होती रही कि जनाब वो कहाँ पे हैं, लापता हो गए, किधर चले गए, और अचानक से पता चला कि उनके ये बयानात आ गए। तो ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट है इमरान खान के वकला के पास के उनका अचानक से मंजर आम से गायब हो जाना और फिर बयान के साथ मंजर आम पे आना, वो भी F I R F I A के दफ्तर से निकलते हुए। तो इसके ऊपर आज डिस्कशन हुई है, समाअत कल तक मुलतवी हुई है और फिर कल फर्दर इस पर आर्गूमेंट हो गया, देन प्रोसिक्यूशन अपने दलाइल मुकम्मल करेगी। अब आ जाइए अदियाला जेल की तरफ, जहां पर आज इमरान खान ने कुछ बातचीत की है, सहाफ़ियों से बातचीत की है। अलकादिर ट्रस्ट केस था और इसी दौरान बुशरा बीबी भी वहाँ पर मौजूद थी और बुशरा बीबी ने कुछ सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए इंकशाफ किया कि उन्हें मुबैना तौर पर जहर दिया जा रहा है। फिर उन्होंने कुछ डिटेल्स भी बताई कि कोई उनके खाने में हार्पिक के कतरे मिला के उनको दे रहा है। तो जब जर्नलिस्ट ने उनसे पूछा कि आप इसको प्रूव कैसे कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि मेरे मेरे पास क्या तरीका है कि मैं इसको साबित कर सकूं, और भी उन्होंने कुछ डिटेल्स वगैरह बताई, लेकिन इत्तलात हैं कि इस मौके पर कुछ आर्गूमेंट्स का तबादला हुआ और फिर इमरान खान ने जर्नलिस्ट को ये कहा कि बुशरा बीबी को मीडिया के साथ डील करने का कोई इतना ज़्यादा तजर्बा नहीं है या इतना पता नहीं है, तो उन्होंने थोड़ा सा कूल डाउन कर दिया माहौल को। इमरान खान ने फिर जर्नलिस्ट से जो बातचीत की है, वो कहते हैं कि जजेस के ऊपर दबाव तो रहा है और वो कहते हैं कि एक तो उन्होंने खुशी का इजहार किया इस मामले पर कि कम अज़ कम सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस ले लिया छः जजेस के मामले पर और लार्जर बेंच बना दिया। इस पर इमरान खान ने खुशी का इजहार किया, इत्मीनान का इजहार किया। ऑल दो कि वो ये चाहते थे कि फुल कोर्ट बन जाए, लेकिन वो कहते चले लार्जर बेंच भी बन गया तो बड़ी बात है। लेकिन उन्होंने बताया कि जब उनके केसेस ट्रायल के मरहले में थे तो जज बशीर साहब जिन्हें जिन्होंने उनको सज़ा दी है, वो कहते हैं कि उनके ऊपर इतना दबाव था कि वो आ, कई बार हस्पताल गए और ये फैक्ट है, जज बशीर ने तो छुट्टियों की दरख्वास्त भी दी और उन्होंने आ, मतलब आ, उनके साथ कुछ अनयूजुअल ऐसा हो रहा था जो वो बार बार हस्पताल भी जा रहे थे, छुट्टियों की दरख्वास्त भी दे रहे थे। अच्छा, उसके बाद वो कहते हैं कि जो निकाह का ट्रायल करने वाले जज साहब थे, उन्होंने उनके कई वकला को बताया, ये इमरान खान साहब के मैं अल्फाज आपको बता रहा हूँ कोट एंड कोट, वो कहते हैं कि कुदरतुल्ला जो जज साहब थे उन्होंने वकला को ये बताया कि वो जब तक मेरे केस का फ़ैसला नहीं कर देंगे वो अपने बेटे का वलीमा नहीं कर सकते। तो ये एक काइंड ऑफ प्रेशर था। फिर उन्होंने कमिश्नर रावलपिंडी की भी मिसाल दी कि वो कहाँ पर है, अभी तक वो मंजर आम पे नहीं आया, जिसका ज़मीर जागा उसको या तो पागल कह दिया या वो मंजर आम पे ही नहीं आया। तो विसल ब्लोअर जो होता है बेसिकली निशानदही करने वाला, उसको तो तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए, यहाँ पर उसके साथ उल्टा सलूक हो जाता है। तो ये उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं।
फिर उन्होंने सियासी मामलात के हवाले से भी बातचीत की कि उमर अयूब जो है उनके साथ वो कुछ मुशावरत करना चाहते हैं, लेकिन उमर अयूब को उनके साथ कट ऑफ इसलिए कर दिया गया कि सियासी मामलात के ऊपर मुशावरत ना कर लें। दूसरी जानिब आज उमर अयूब जो है उन्होंने अपोजिशन लीडर के अहदे का चार्ज संभाल लिया है। इमरान खान ने नॉमिनेट किया था उन्हें, ये कुछ छोटा मामूली अहदा नहीं है। ऑल दो के राजा रियाज साहब ने इस अहदे को बड़ा वो कर दिया, लेकिन इस पर इससे पहले शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर थे, बाद में राजा रियाज आ गए, लेकिन अब जो है वो तगड़ी अपोजिशन आई है और उनका अपोजिशन लीडर है उमर अयूब, जो कि इमरान खान के साथ बहुत हद तक लायल है। बड़े मुश्किल हालात में उन्होंने पार्टी के मामलात को संभाला, सेक्रेटरी जनरल के तौर पर मुश्किल तरीन हालात में उन्होंने पार्टी के मामलात को कहीं ना कहीं हैंडल किया है या नज़्म नस्क कायम रखने की कोशिश की है, तो उनकी काफ़ी एफ़र्ट्स हैं। देखते हैं आगे वो किस तरह से लेके चलते हैं। लेकिन जब उन्होंने ये ओहदा संभाला, अपने चैम्बर में गए तो जाके उन्होंने कोई दुआ शुआ भी की, लोगों ने उनको वेलकम भी किया। तो अब देखते हैं अपोजिशन लीडर के ओहदे की सैंक्टिटी वो किस तरह से बरकरार रखते हैं। और भी काफ़ी सारी खबरें हैं अली अमीन गंडापुर के हवाले से, के पी के हवाले से, लेकिन फ़िलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आपको फर्दर अपडेट करूँगा। सेनेट इंतखाबात का मामला भी है, फिर के पी में सेनेट के जो इंतखाबात मुलतवी हुए हैं उनकी डिटेल्स भी अभी आपको बतानी है। बहुत कुछ है आपको बताने के लिए, लेकिन फ़िलहाल इतना ही। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।